नमस्कार आप सभी का स्वागत है सावन का महिना यानि की देवो के देव महादेव का सबसे प्रियम मास अगर सावन महा में कोई भी विक्ती सच्चे मन से श्यू जी के आराधना करता है तो उसकी सभी मनो कामनाय पूर्ण हो जाती है और भगवान शीव की क्रपा हमेशा घर पर बनी रहती है लेकिन कुछ ऐसे काम भी है जो हमें सावन के महिने में भूल कर भी नहीं करने चाहिए नए तो भगवान महादेव हम से रुष्ट हो सकते है आज की इस वीडियो में हम आपको सावन माज से जुड़े कुछ ऐसे तत्य और कारियों के बारे में बताएंगे जिने भूल कर भी नहीं करना चाहिए इन कामों को करने से हमेशा बचना चाहिए क्योंकि इससे भगवान शीव क्रोधित हो जाते है तो चलिए जान लिते है वो कौन से कारिय है जो सावन के महिने में हमें नहीं करने चाहिए पर उससे पहले अगर आपने चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इससे सब्सक्राइब कर लीजिए ताके आपको ऐसे अध्यत्मिक जानकारी वाले वीडियो देखने को मिल सके साथी वीडियो को एक छोटा सा लाइक ज़रू करे सावन का महिना भगवान शिव का सबसे प्रिय महिना माना जाता है इस पूरे महिने के दोरान महादेव भहुती ज़्यादा प्रसन होते है इस महिने में जो भी विक्ती सच्चे मन से शुजी के आराधना करता है तो महादेव उनकी सबी च्छाव को पूर्ण करते है दोस्तो भगवान शिव का पवितर स्रावन मास सन 2021 में 25 जुलाई से लेकर 22 अगस्त तक होगा जिसमें कुल 4 सुमवार आएंगे जिसमें प्रतम सुमवार वरत 26 जुलाई को दूसरा सोमार वरत दो अगस्त को और तीसरा सोमार वरत नव अगस्त को और चोता सोमार वरत 16 अगस्त को आएगा सभी भक्तजन बड़ी स्रद्दा से प्रतेक सोमार वरत रखकर शिव जी के आरदना करते हैं इससे उनकी मनो कामनाय पूर्ण होने की संबावनाय बहुत बढ़ जाती है और यही वो महिना है जिसमें भगवान शिव की क्रपा सबसे ज़्यादा बरसती है लेकिन दोस्तों सावन मास के दोरान हमें कुछ विशेश बातों का ध्यान अवश्य रखना चाहिए अन्यता भगवान प्रसन होने की बजाय नाराज हो सकते हैं तो चलिये जान लिते हैं सावन में क्या करना चाहिए और क्या नहीं पहली बात सावन के पूरे महिने के दोरान हमें सो मौर की दिन व्रत अवश्य रखना चाहिए और ये वैग्यानिक द्रश्टी से भी फल दायक माना जाता है दूसरी बात सावन के महिने में भगवान शिव के आराधना करनी चाहिए और जला विशेक करते समय ओम नमश्य शिवाय का जाप अवश्य करना चाहिए तीसरी बात हिंदु धर्म की माने तो अगर हम रुद्राक्ष धारन करके शिव जी के आराधना करते है तो ये और भी ज़्यादा प्रभाईत होता है और भगवान शिव की क्रपा हम पर बरसने लगती है चोती बात भगवान शिव को सबसे प्रियव बेल पत्र अर्पित करना चाहिए और इसी के साथ घी, शहद और गंगा जल से भी अभिशेक करना चाहिए चोती बात अगर इस पूरे महिने के दोरान आपके घर के द्वार पर कोई पशू आता है जैसी की गाय, कुत्ता तो उसे सच्चे मन से खाने को अवश्य दे गाय को दिया गया दान सबसे बड़े दानों में से एक है और ये भगवान शिव को भी प्रिय है साथ यू बात सावन के महिने में हमें जादा से जादा दान करना चाहिए और शू मंदिर में जाकर शू जी के आरादना करनी चाहिए आठी बात, सावन महिने में किया गया दान हमें हजारों लाखों गुना लाब देता है इसलिए सावन के महिने में जितना हो सके द्वार पर आए गरीब को दान अवर्श करे तो आईए आप जानते हैं हमें सावन के महिने में क्या नहीं करना चाहिए पहली बात, शावन महेने में भगवाण शिव की भक्ती करते समय हमें केटकी का फूल, तूल सिके पत्य और शंकत से जल भूल से भी चड़ाना नहीं चाहिए दूसरी बात, सावन महेने के दोराण हमें बैंगन का सेवन कभी करना नहीं चाहिए क्योंकि धर्मिक परंपराव की अनुसार सावन के महिने में बेंगन खाना अशुद्ध माना जाता है तीसरी बात सावन के पवित्र महिने में पतियार पत्नी को शारेडिक संबन नहीं बनना चाहिए इससे शूजी बहुत ज़्यादा क्रोधित हो सकते है चवती बात शूलिंग की पूजा करते समय हल्दी का प्रयोक भी भूल से भी ना करे इससे शूजी रुष्टो हो जाते है पाच्य बात सावन के महिने में बूल कर भी हमें मास, मदिरा, लहसुन और प्यास का सेवन कभी करना नहीं चाहिए सावन महा के दवरान इन तामसिक चीजों को खाना अशुद्ध माना गया है चटी बात शूलिंग की पूजा करते समय गरम दूद को भूल कर भी ना चड़ाए केवल ठंडा दूद ही चड़ाना चाहिए साथ यू बात अगर हम सावन महा के दवरान पूजा करने के बाद खाना खाते हैं तो हमें कासे के बरतन में भूल से भी खाना नहीं चाहिए आठीव बात, सावन महने के दोरान हमें एक दूसरे से नफरत या पशब्द कभी कहने नहीं चाहिए, ऐसा करने से शूजी क्रोधित हो जाते है नवी बात, सावन महने के दोरान घर में विशेश रूप से साफ सफाई का ध्यान रखे, एसे शूजी जल्दी प्रसन्न होते है और आपके घर में प्रवेश करते है आठीव बात, सावन महने के दोरान हमें अपने बाल, नाखुन, इत्यादी नहीं कटने चाहिए और दाड़ी भी नहीं बनवानी चाहिए सावन के महने में हमें देर तक सोना नहीं चाहिए, सुबह जल्दी जाकर सनानादी करने के पश्चात शूजी के आरादना करनी चाहिए और दिन में भी सोना नहीं चाहिए सावन के महने में अगर कोई गरिब विक्ति दिखता है तुसे खाली हाद जाने ना दे तो दोस्तो ये तेवक कारिय जो सावन के महीने में हमें भूल से भी नहीं करने चाहिए अगर ये वीडियो पसंद आये तो लाइक करें कमेंड में हर हर महादेव अवश्य लिखें साथी चानल को सबस्क्राइब करें धन्यवाद